नमस्कार, स्वागत है, आप देख रहे हैं AjayaBharat, मैं हूं तनुप्रिया। कल शुक्रवार को hajipur में 55 किलो सोना लूटकांड का एक आरोपी को जेल के अंदर ही गोलियों से भून दिया गया। सुरक्षा व्यवस्था और जेल प्रशासन पर कई सवाल उठे, लेकिन ये पहली दफा नहीं है जो आरोपी मारा गया मनीष कुमार, उसके ऊपर इसके पहले भी जानलेवा हमला हुआ था। इसके बाद उसे अस्पताल में भर्ती कराया गया था। लेकिन ये सोना लूट कांड में एक के बाद एक कई लोगों की जान जा चुकी है। अगर पिछली खबरों पे भी नजर डालें और आंकड़ों पे देखें तो लूट कांड से जुड़े एक एक करके तमाम लोगों की हत्या कर दी जाती है। कल शुक्रवार को hajipur के मंडलकारा में मनीष कुमार, जो कि सोना लूटकांड का आरोपी था, उसकी जेल के अंदर ही गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। साथ ही साथ एक और आरोपी जो घायल हुआ था उसे अस्पताल में भर्ती कराया गया है। हालांकि इस झड़प, दो गुटों की झड़प हुई थी जेल के अंदर, जिसके बाद कई जो कैदी हैं वो जख्मी हुए थे, साथ ही साथ कई पुलिसकर्मी भी जख्मी हो गए थे। बता दूं कि hajipur मंडलकारा में कल मनीष कुमार मारा गया। सोना लूटकांड का विचाराधीन कैदी था। करीब आठ माह पहले भी hajipur कोर्ट परिसर में मनीष पर जानलेवा हमला हुआ था, लेकिन उसकी जान उस वक्त बच गई थी। मनीष की हत्या के बाद यह चर्चा तेज हो गई थी कि सोना लूटकांड में आगे किसकी जान जाने वाली है। देश के विभिन्न शहरों से लूटे गए सोने के बंटवारे को लेकर वैशाली राष्ट्रीय स्तर पर सुर्खियों में रहा है। patna एसटीएफ और अपराधियों के बीच बल्लोलपुर दियारा में भी 16 मार्च 2019 को, यानी कि पिछले साल 16 मार्च को मुठभेड़ हुई थी और जिसमें सैकड़ों राउंड गोलियां चली थी। एसटीएफ ने इस मुठभेड़ में सोना लूट के कई मामलों में शामिल राघोपुर थाना अंतर्गत राघोपुर निवासी मनीष सिंह, मुजफ्फरपुर जिले के मनियारी थाना निवासी अब्दुल इमाम उर्फ राजकुमार और समस्तीपुर के निवासी अब्दुल अमन उर्फ तिवारी को ढेर कर दिया था। इसके पहले भी hajipur नगर थाना क्षेत्र के रामभद्र निवासी सुशील सिंह की हत्या कर दी गई थी। इस हत्याकांड का भी तार सोना लूटकांड से ही जुड़ा था। पिछले वर्ष यानी कि 2019 में भी hajipur के चर्चित आभूषण व्यवसायी मुकेश कुमार सिंह की हत्या कर दी गई थी। दो माह पूर्व वैशाली के तत्कालीन एसपी जगुनाथ जलारेड्डी ने सोना लूटकांड में hajipur के एक अपराधी की गिरफ्तारी के बाद जानकारी दी थी कि मुकेश की हत्या के तार सोना लूटकांड से जुड़े हुए थे। इसके पूर्व hajipur के एसडीओ रोड पर संजीव लाला की हत्या के पीछे भी पुलिस ने सोना लूटकांड की जानकारी दी थी। कल जो घटना को अंजाम दिया गया है hajipur के जेल मंडल कारा में सोना लूटकांड में ही विचाराधीन कैदी मनीष कुमार उर्फ तेलिया की गोली मारकर हत्या कर दी गई। लूटकांड के दूसरे आरोपी अन्नू सिंह गैंग ने अप, पहले भी उस पर गोली चलाई थी। इस बार बाहर से 9 एमएम की पिस्टल मंगाई गई और राजा नाम नामक कैदी ने तैलिया यानी कि मनीष कुमार को गोली मार दी। जेल के अंदर बाहर से पिस्टल पहुंचाने और कैदी की हत्या को लेकर पूरा जेल प्रबंधन सवालों के घेरे में है। वहीं पुलिसिया कार्रवाई में पांच कैदी जख्मी हो गए और इस वारदात की खबर मिलने के बाद हड़कंप मच गया। आनन फानन में जेल आईजी मिथिलेश मिश्रा और डीएम उदिता सिंह, प्रभारी एसपी रजनीश कुमार समेत जिले के सभी वरीय प्रशासनिक एवं पुलिस पदाधिकारी मंडल कारा पहुंचे और हत्याकांड में जो दो कैदियों पर प्राथमिकी भी दर्ज कराई है। लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि जेल परिसर के अंदर ही 9 एमएम की पिस्टल मिलना, साथ ही साथ मोबाइल फोन भी बरामद करना, पुलिस ने छापेमारी के दौरान ये बरामद किया। और जिस तरीके से जेल के अंदर जो सामान बरामद की गई है, पुलिस की जो सुरक्षा व्यवस्था पर भी बड़े सवाल यहाँ पर खड़े करती है। लेकिन लूटकांड में एक के बाद एक जिस तरीके से हत्या हो रही है और सबके तार सोना लूटकांड से ही जुड़े हुए नजर आ रहे हैं, जिस तरीके से छानबीन की जा, जाती है इसमें यही जानकारी निकल के सामने आती है। आगे क्या कुछ कार्रवाई पुलिस करती है और क्या कुछ कह सकते हैं इसके बाद सोना लूटकांड में किसकी हत्या की जाती है, पुलिस तमाम बिंदुओं पर देख रही है। हालांकि कल जो घटना को अंजाम दिया गया, पुलिस पोस्टमार्टम के लिए शव को भेज दी है और उसके बाद जांच पड़ताल में जुट गई है। तमाम बड़ी खबरों की अपडेट के लिए आप देखते रहिए AjayaBharat और हमारे चैनल को Subscribe करना ना भूलें।